उम्मीद है कि अच्छे होंगे आप लोग और बेसब्री से मेरे वीडियो का भी इंतज़ार कर रहे होंगे। दोस्तों, खेला तो बहुत पहले ही हो चुका था और लोगों को विश्वास नहीं हो रहा था, ठीक है ना। चौबीस पच्चीस साल के लड़के जब वीडियो के माध्यम से डिस्ट्रिक्ट में घूम घूम कर बातें बता रहे थे, लोगों को समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन आज मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जितने भी CBT computer based test ANM में जितने पेरेंट्स हैं, प्लीज़ इस बात को आप गौर कीजिएगा और ध्यान से सुनिएगा कि आप केस कहाँ हारे और कहाँ हार रहे हैं और क्यों हार रहे हैं और हरवाने वाला कौन है। ये सारा एविडेंस इस वीडियो में लगा कर मैं दिखाऊंगा। कौन कौन लोग हैं क्वालिफाई को केस हरवाने में, वो सब दिखाएंगे। लोग काम कर रहे हैं कहीं और और टारगेट कर रहे हैं कहीं और, ये सभी चीज़ें हैं। जो केस लड़ने गए हैं, क्वालिफाई का जो केस जितवाने के लिए गए हैं, वही बंदे साजिश कर कर आपस में क्वालिफाई को लड़वाना शुरू किए और आज भी लड़वा रहे हैं। इस वीडियो के माध्यम से बहुत सारे तथ्य, बहुत सारे राज खुलने वाले हैं, अंत तक बने रहिएगा, सारा चीज़ डाउट कर देंगे। बात करेंगे पहले हाई कोर्ट से, फिर पहुंचेंगे सुप्रीम कोर्ट तक, ठीक। तो पूरा प्रश्नों का वीडियो लॉन्ग हो सकता है, लेकिन बातें मेरी पूरा ध्यान से सुनिएगा, आपके भविष्य का बात है, ठीक है ना। एक सरकारी नौकरी की वैल्यू क्या होती है, जो लोग अभी जूझ रहे हैं, लड़ रहे हैं, उनको या उनसे बेहतर और कोई नहीं समझ सकता है, ठीक ना। तो इसलिए प्लीज़ बी रिक्वेस्टेड कि आप वीडियो पूरा देखिएगा, चाहे आप मैरिज हो, ऑन मैरिज हो, चाहे किसी की बहू बेटी जो भी है, प्लीज़ रिक्वेस्टेड है। या जिनके भी हमारे क्वालिफाइड सिस्टर है, जिनकी बेटी है, भतीजी है, पतो है, सभी के गार्जियन प्लीज़ इस वीडियो को हाथ जोड़कर विनती है कि आप पूरा देखिएगा। सारा सच्चाई आज बताएंगे, वो भी एविडेंस के माध्यम से, ठीक है ना, दिखाएंगे आपको। चलिए कहानी शुरू करते हैं हाई कोर्ट से। एक मार्च से कहानी शुरू करेंगे दोस्तों। एक मार्च को आते हैं हम, ठीक। और एक मार्च में जानते हैं क्या होता है। एक मार्च को मैंने वीडियो बनाया था, ठीक। और इस वीडियो में चूंकि मैंने ये चीज़ बोला कि देखिए यहाँ पर क्वालिफाई कैंडिडेट जो हैं उनके साथ गलत हुआ है, जजमेंट गलत आया है, गलत जज नहीं किया है, कोर्ट नहीं किया है, चूँकि जो केस लड़ रहे हैं वो गलत किया है। आपको मालूम होगा एक मार्च को हम बोले थे आने, वीडियो बनाए थे, फिर पाँच मार्च को मीटिंग रखे थे पटना में पहुंचने के लिए। उसमें हम तो नहीं पहुंच पाए, लेकिन हमारे साथी अभी जो मेरे साथ लोग लड़ रहे हैं उसमें एक मोनू, ठीक, ये मोनू नाम का व्यक्ति जो है, इनकी टू सिस्टर क्वालिफाई है, ठीक। ये पहुंचे थे और इनको कहानी भी मालूम है, इन्होंने बोला भी था कि आप आते तो बहुत मेहरबानी होती, और भी लोगों ने कॉल किया था लेकिन हम नहीं आ पाए।
ठीक। लेकिन हम अपने बातों के माध्यम से लोगों को वहाँ तक पहुँचाने का प्रयास किए। वहाँ पर समझ लीजिए एक बंदा मिलता है जिसका नाम होता है सुधांशु, ठीक। ये क्या करता है, वहीं पर पहुंचकर लोग और पैसे कलेक्शन करते हैं, और कितना कलेक्शन हुआ है वो सब बात की बात है, लेकिन कलेक्शन किया लोग और केस लड़ना शुरू किया। हाई कोर्ट में जब बारीकी से चीज़ों को जाना गया, ठीक, जब हम लोग देखें एक बार हार हो गया, चलो ठीक है, दो बार हार हो गया, जब दो बार हार हुआ, जब पटना गांधी मैदान में लोग पहुँचे, ठीक, तो वहाँ पर पूछा गया कि बताइए आगे क्या करने वाले हैं, तो हम हाई कोर्ट में केस केस करेंगे, मुद्दा क्या है, तो कुछ मालूम नहीं है, केस करेंगे। अरे तो मुद्दा होना चाहिए ना, इन लोगों ने ये बोला। फिर अलग से हम लोगों ने दिमाग लगाया कि भाई चूँकि यहाँ पर जो भी जजमेंट है वो तो कहीं ना कहीं गलत आया है फैसला, और गलत किसके वजह से आया है, गलत एडवोकेट, चूँकि एडवोकेट को सारी चीज़ें नहीं बताई गई थी इसलिए गलत हो गया, ठीक। और वहाँ पर आज देखिए, अब बात पहुँचते हैं सुप्रीम कोर्ट का, ठीक। आज जो सुप्रीम कोर्ट में कहानी हुआ, देखिए कॉन्टेक्ट बेसिस वालों की तरफ से एक सुरजीत नाम का व्यक्ति है, ठीक, सुरजीत नाम लिख देते हैं, सुरजीत शायद ऐसे ही लिखा जाता है, ठीक ना, ऐसे नाम लिखा जाता है सुरजीत। और इनके साथ भी क्वालिफाई वालों के तरफ से देखिए कौन कौन दिल्ली में पहुंचा था, एगो शेखर नाम का कोई व्यक्ति है ये, ठीक, और इनके साथ ये चूँकि ये इन्हीं लोगों का ग्रुप है, इन लोगों ने क्या किया, इन तीनों का कॉम्बिनेशन क्या है मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। मेरे पास स्क्रीनशॉट भी है, प्रूफ भी है, ठीक है ना। एक यूट्यूबर है, वो बहुत अच्छा काम करते हैं, जो भी होता है उन्हीं के माध्यम से एविडेंस मिल जाता है, राज खुल जाता है, वो भी आपको दिखा देते हैं, देख लीजिए, ठीक। तो ये सुरजीत, सुधांशु और शेखर, ठीक ना, ये तीनों लोग मिला हुआ है, ठीक ना, हकीकत बात है, ये फैक्ट है। आज जानते हैं सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट में देखिए जो लीडिंग केस था, ठीक, जो लीडिंग केस था सुप्रीम कोर्ट में, एक पिटिशनर के माध्यम से पूरे अपने बुद्धि विवेक के माध्यम से प्रेम रंजन पिंटू मोनू पहुंचकर हम लोग एक पिटिशनर को लेकर पूरा लीडिंग करवाएं, ठीक ना। सुधांशु के पास बारह को पिटिशनर था सुप्रीम कोर्ट में, उसका पहले फाइल भी हुआ, लेकिन उसका क्या हुआ, केस पीछे रह गया। फिर भी वो बहुत पैंतराए रखा कि नहीं हम आगे करें, ठीक ना, लेकिन कुछ नहीं हुआ, क्योंकि हम लोग कुछ ऐसा किए जिसके बदौलत एक पिटिशनर के बदौलत ये केस लीड हो गया। अब चूंकि लीड हो गया तो हार और जीत का फैसला से तो लीड से ही होगा, हार जीत का फैसला तो लीड ही करता है ना, क्योंकि बाकी केस का तो कोई मोल नहीं रह गया, ठीक।
तो जब आज सुनाई सुनवाई था दोस्तों, जानते हैं आज सुनवाई था ना, तो जानबूझकर जो गिरी गिरी जी को हायर किए थे सुधांशु जी, ठीक ना, गिरी सर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनको जानबूझकर ये लोग तीस मिनट लेट कर दिया, एक मिनट नहीं तीस मिनट, वो भी सुप्रीम कोर्ट में। फिर कॉन्टैक्ट बेसिस के जो लीडर हैं सुरजीत नाम का व्यक्ति, ठीक ना, उन्होंने क्या किया, वो भी अपना पैंतराया लगाया लोग, सब लोग ये दोनों मिल गया लोग, क्योंकि कोर्ट के अंदर शेखर और सुरजीत से आपस में बात हुआ, ठीक ना, ये यूट्यूबर ने अपने लिखित प्रमाण के तहत स्क्रीनशॉट भेजा है और वीडियो के माध्यम से चलाया है, आप खुद आपको सारा चीज़ दिखाते हैं स्क्रीनशॉट के माध्यम से, ठीक ना, आप देख लीजिए डिस्प्ले पर दिखाई देगा। इन लोगों उनके मुताबिक, जो कि इस एविडेंस के मुताबिक शेखर, सुरजीत, सुधांशु इन लोगों का आपस में सुप्रीम कोर्ट में बात हुआ। अब बताइए, जो क्वालिफाई का केस लड़ रहा है, ठीक पहले से, जिसके बदौलत हाई कोर्ट में दो बार केस हार चुकी है क्वालिफाई, वही व्यक्ति फिर यहाँ पर अपना मिली भगत कर रहा है, उससे बड़ा साजिश रचयिता कौन होगा? एक बात बता रहे हैं, खुल कर देखिए, मेरिट वालों का पूरा दुनिया समर्थन करता है, ठीक ना। यहाँ पर दो बार हार हो गया, यही सोचने वाली बात है, बहुत सोचने वाली बात है। क्वालिफाई जानते हैं केस क्यों हारा है? क्योंकि क्वालिफाई में चार पांच गो ऐसे लोग हैं जो संविदा से मिले हुए हैं, उसका एविडेंस आप देख लीजिए, आपको आंखों के सामने दिखाई देगा। अगर क्वालिफाई को जो लोग बोलते हैं कि हम जितवाने के लिए लड़ रहे हैं, पूरा जी जान लगा देंगे, ताकत लगा देंगे, ये वो कर देंगे, this that कर देंगे, अरे भाई जब ज़रूरत पड़ता है तो खुद अपना लोग ऐसे हैं कि जो कुछ चंद रुपयों के लिए अपना ईमान बेच देते हैं, ऐसे ऐसे लोग, और बोलते हैं कि भाई मेरे भी घर में वाइफ है, उसके लिए मैं लड़ रहा हूँ। पिंटू का कौन है भाई? अरे भाई पिंटू का कोई भी नहीं है, फिर भी तो हम खड़े हैं ना, ईमान तो मैंने अपना नहीं बेचा ना, किसी से बात तो नहीं किया ना। अगर आज भी स्टैंड है तो क्वालिफाई वालों के लिए ही है, और क्वालिफाई वालों के लिए जो भी होगा उसी के लिए करेंगे, ठीक है ना। एग्जाम का समर्थन हम करते हैं, मेरिट का समर्थन करते हैं, यह फैक्ट है। लेकिन जो लोग एक्टिविटी किया, ये लोग समझ लीजिए, अब कल्पना कीजिए कि आप क्यों केस हारे। क्वालिफाई के साथ अगर कोई ईमानदारी से केस लड़े, मेरिट के बल पे केस लड़े, तो मुझे नहीं लगता आज भी खुट्टा ठोक कर बता रहे हैं, दम दावे के साथ बोल रहे हैं 202% कि कोई माई का लाल नहीं है जो क्वालिफाई को हरा दे, अगर मेरिट से लड़े तो, छल कपट ना करे तो, दोगलापंती ना करे तो। जानते हैं ऐसा शब्द यूज करना पड़ रहा है, क्यों? क्योंकि भाई आपके साथ छल कपट हुआ है, इस चीज़ को गांठ बांध लीजिए। अब एक और चीज़ देखिए, सुप्रीम कोर्ट में जो शुक्ला सर थे, देवेंद्र कुमार शुक्ला, उनके पास, चूँकि हम लोग किसी और से बात नहीं करते हैं डायरेक्ट, चूँकि एडवोकेट तो हम ही लोग हायर किए ना पहले, तो उनसे बहुत करीबी है, उन उनके पास हम लोगों ने कॉल मिलाया, उन्होंने बोला कि हाँ ये चीज़ है।
यहाँ पर ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, जज साहब ने पूछा, ये सब एक्टिविटी किया लोग जानबूझकर। अब बताइए कितना बड़ा साजिश रचा गया है, क्वालिफाई के आदमी क्वालिफाई को हरवाना चाह रहे हैं, ठीक, अपने एंटी के साथ मिलकर। गेम है, बहुत बड़ा गेम है। आज आप नहीं समझेंगे तो फिर आप कहीं के नहीं रहेंगे। अब आपको समझना है कि आप किसका समर्थन दे रहे हैं, ठीक ना। आपको बार बार बोले थे कि लीड केस का ही महत्व होता है, जो पीछे है उस केस का सुप्रीम कोर्ट में कोई महत्व नहीं रहेगा। अगर एक केस गया तो सारे केस गए, एक खारिज हुआ सब केस खारिज, एक्सेप्ट हुआ तभी कोई एक्सेप्ट होगा। तो समझ लीजिए ऊपर है, इसी से सब चीज़ होगा। तो आप लोगों को अब समझना है। अब चलिए एक और कहानी बताते हैं। चूँकि कुछ चीज़ें ऐसे हैं, ठीक है ना, चूँकि हाई कोर्ट का ऑर्डर अगर कॉन्टैक्ट बेसिस के साथ है तो केस करने का अधिकार क्वालिफाई को है, वो अनसेटिस्फाइड है, इसलिए वो सुप्रीम कोर्ट गया, ठीक। यहाँ पर हाई कॉन्टैक्ट बेसिस को थोड़े अधिकार है, कोई जीत भी गया जाकर फिर केस करेगा, ऐसा तो है नहीं, ठीक। उन लोगों ने केस नहीं किया, केस किया क्वालिफाई वालों ने कि हम अनसेटिस्फाइड है हाई कोर्ट के ऑर्डर से, आप यहाँ पर इसको देखा जाए, ठीक। चूँकि यहाँ पर सिलेक्टेड बातें थी, हाई कोर्ट का ऑर्डर था, नियमावली के बात थी, इसलिए डिपेंड हो गया क्वेश्चन ऑफ लॉ पे। और क्वेश्चन ऑफ लॉ यही क्वालिफाई को इतना मजबूती दिलवा दिया है, इतना मजबूत हो गया है कि आज कॉन्टैक्ट बेसिस वाले लोग डगमगा रहे हैं और डगमगाएंगे भी और इस बार हारेंगे भी। हम बोल रहे हैं पक्का इस बार हारेंगे, देख लीजिएगा क्यों हारेंगे, आपको मालूम भी चल जाएगा कुछ दिनों में। अब चलिए हाई कोर्ट पर आते हैं। देखिए हाई कोर्ट में जो आज सुनवाई हुआ दोस्तों, उसमें समझ लीजिए कि पहला जो बहस हुआ हाई कोर्ट में वो 20 से 25 मिनट के लिए, ठीक, 20 से 25 मिनट के लिए बहस हुआ। लेकिन जानते हैं हाई कोर्ट में बिहार सरकार आज खुलकर बताते हैं, बिहार सरकार नाम के लिए बोल रहा था कि हम क्वालिटी की मांग करते हैं, लेकिन बिहार सरकार ने जानबूझकर साजिश के माध्यम से अभिनव श्रीवास्तव को कोर्ट में भेजा, ठीक। क्योंकि अगर आज अभिनव श्रीवास्तव कोर्ट में नहीं आते ना तो क्वालिफाई का ऑर्डर आ जाता, क्वालिफाई का आज ऑर्डर आ जाता, नियुक्ति के लिए यहाँ से प्रमाण मिल जाता, ठीक ना, मिल जाता है, क्योंकि नियमावली का केस था ही नहीं। लेकिन चूंकि अभिनव श्रीवास्तव अचानक आकर खड़े हो गए और बोल रहे हैं का जो हमारे एडवोकेट थे कि महाशय इन लोगों ने एस एल पी ओ को छुपा दिया, एस एल पी ए इसमें नहीं लगाया है, दिल्ली सुप्रीम कोर्ट का एस एल पी ए नहीं। पर सुप्रीम कोर्ट बोले अंशुमन सर कि अरे ऐसा बात है, तो बोले कि जी महोदय सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है, तो चल रहा है तो ठीक है लाइए एस एल पी ए नंबर। फिर चेक किया गया, एकदम आधा घंटा केस को रोक दिया गया बहस, और पूरा चेक करने के बाद फिर दोबारा बहस हुआ।
दो बार बहस हुआ पहले हाई कोर्ट में। अभिनव श्रीवास्तव ने पूरा बोल दिया कि सर इसके साथ ये ऑर्डर आया है, इसके साथ ये आया है, ये सब उन्होंने पोल खोल दिया। कैसा नहीं तो आज अगर अभिनव श्रीवास्तव नहीं आते तो हाई कोर्ट से ऑर्डर मिल जाता, क्योंकि केस अलग था, ठीक है ना। अब देखिए सुधांशु जो है, सुधांशु एक क्वालिफाई वालों की तरफ से केस लड़ता है, वो क्या आग लगाया है कि हाई कोर्ट में केस हरवाने के लिए क्वालिफाई नहीं किया। अगर कॉमन सेंस होता भाई तो ये प्रश्न वो बोलते ही नहीं, ठीक है ना। आपका मैटर समझना चाहिए यहाँ पर कि क्वालिफाई का मैटर अलग है और सुप्रीम कोर्ट में मैटर अलग है। सुप्रीम कोर्ट में आप केस लड़ रहे हैं नियमावली को लेकर, हाई कोर्ट में सिलेक्शन की बात किया गया है, ठीक है, नियमावली की बात यहाँ है ही नहीं। तो भाई कैसे हो गया हरवाने वाली, यहाँ तो जीतने वाली बात है ना। और यहाँ तो एक गुड न्यूज़ था कि भाई आपका दो बार बहस हुआ, अंशुमन सर ब्रेक ले लिए कि भाई इसको पूरा छानबीन करने के लिए, नहीं तो इतिहास में पहली बार हुआ है ना जब से लोग लोग केस लड़ रहा है हाई कोर्ट में, क्या कभी ऐसा चीज़ों को छानबीन किया बारीकी से? जो लोग पास बनवाकर हाई कोर्ट में गए थे आज तो उन्होंने तहलका मचाया, बोला भी एडवोकेट साहब से एकदम फेस टू फेस बल बोले कि सर हमको नियमावली से क्या मतलब है, हमने तो एग्जाम दिया, पास किया, मेरिट के बदौलत अपने दम पे निकाला है। ये सब चीज़ें हैं, ठीक। तो यहाँ पर ऑर्डर मिल जाता, लेकिन अभिनव श्रीवास्तव बिहार सरकार ने पीके शाही को आज कोर्ट में भेजा ही नहीं, ठीक ना, पीके शाही को भेजा ही नहीं, उनके जगह दूसरा एडवोकेट जनरल को भेजा, ठीक, वो भेजा। फिर अभिनव श्रीवास्तव को बिहार सरकार ने कॉल कर दिया, अभिनव श्रीवास्तव आकर उसके तरफ से बोलने लगे, ये सब बातें बता दिए। बहुत ऐसी चीज़ें हैं, क्योंकि अभिनव श्रीवास्तव तो हमारे एंटी में ही खड़े थे ना, तो वो अब चूंकि यहाँ पर क्वालिफाई का वो थोड़े साथ देंगे सब। अब देखिए यहाँ पर बहुत मिली भगत है, ठीक है ना। क्वालिफाई को हरवाने में बिहार सरकार का भी हाथ है, ठीक है ना, बिहार सरकार का भी क्वालिफाई का बहुत बड़ा हाथ है, समझिए। नहीं तो और क्वालिफाई के आदमी, क्वालिफाई के आदमी बिहार सरकार से मिले, ठीक, कुछ चंद रुपयों की वजह से अपना ईमान बेचकर और दो बार क्वालिफाई को हरवाया और सुप्रीम कोर्ट में क्वालिफाई को हरवाने का प्लान बन गया है लगभग, लेकिन हम लोग को मालूम चल गया है। वो तो हमारे एडवोकेट हैं और कुछ हमारे गुप्तचर हैं जिनके वजह से हमें सारा सच्चाई मालूम चल गया। अब पूरा एविडेंस है दोस्तों, जानते हैं हम एविडेंस किसी का बोलते हैं जब मेरे पास मौजूद होता है तब भी बोलते हैं, हमको ऐसे हवा में बोलने की बात नहीं है, ज़रूरत पड़ेगा यूट्यूब पर दिखा देंगे भाई, ठीक ना। थोड़ा थोड़ा कटिंग कट कर लोगों को विश्वास नहीं होता है तो ग्रुप में लगता है, जब विश्वास नहीं होता है, अति होता है, अति का गति होता है, तब मजबूरी में डालना पड़ता है, लेकिन वो भी हम लोग नहीं डालते हैं भाई। जब आप गलत करोगे तो लोग, दुनिया क्या सबूत मांगती है, आज के ज़माने में जो दिखता है वो बिकता है, ये फैक्ट है। तो यही सब क्या किया दिखाने के लिए, बिकाने के लिए क्वालिफाई को साजिश के माध्यम से हरवा दिया गया। ये सब बहुत बड़ी चीज़ें हैं, लेकिन लोग समझ नहीं रहा है। आज नहीं समझेंगे तो जाएंगे, डूब जाएंगे, लेकिन हम लोग ऐसा नहीं होने देंगे, ठीक ना। अब हम लोग जब केस लड़ रहे थे, ठीक ना, तो पूरा सब चीज़ था, लेकिन इन लोगों ने क्या मुद्दा बनाया, आपस में टांग खिंचवाने वाला ये सब एक्टिविटी किया गया। बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिसको हम खोलेंगे तो और बुरा लगेगा, लेकिन ये फैक्ट है दोस्तों, ये हकीकत है। जो भी चीज़ें हैं, क्वालिफाई का ग्रुप टूटा है तो क्वालिफाई के कुछ लोगों के वजह से भी टूटा है, और इसी टूटने के वजह से क्वालिफाई के आदमी क्वालिफाई को हरवाने का प्लान बनाया और सुप्रीम कोर्ट में बना लिया है लोग। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। आप समझदार हैं, नहीं समझेंगे तो डूब मर जाएंगे। जो भी चीज़ें मैंने बोला है उसका एविडेंस है मेरे पास, एक एविडेंस नहीं, चार पांच एविडेंस है जिसको हम पेश कर दे तो लोग क्या से क्या कर सकते हैं, ठीक ना। ये हकीकत है, फैक्ट है, जानिए। अब आपको क्या करना है, आप खुद समझदार हैं, समझिए, ठीक, ओके। फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ बातें रह गए हैं उसको हम पूरा कर देंगे। वीडियो लॉन्ग हो रहा है, take care, bye bye, positive रहिए, केस इस बार आप जीतेंगे।